Welcome to Kashmir food fusion. हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा। हमारे Facebook और Instagram page Kashmir food fusion पे भी हमें फॉलो करिएगा।
आज हम आपको सिखाएंगे आप घर पे Broccoli और Mutton कैसे पका सकते हैं। Broccoli ते माज़ या फर्स्ट टाइम यूट्यूब पे देखेंगे Broccoli को बनाते Kashmiri स्टाइल में, कश्मीरी करी के हिसाब से Broccoli कैसे बनाते हैं हम आपको पहली बार दिखा रहे हैं और आप ये वीडियो ज़रूर एंड तक देखिएगा। ये काफ़ी टेस्टी बनी है ये रेसिपी और ट्राई करिएगा आप। Broccoli काफ़ी ज़्यादा हेल्दी होती है, हेल्थ बेनिफिट्स में बहुत होते हैं, तो वीडियो देखिएगा एंड तक। ये हमने Broccoli ली है आधा किलो, हाफ के जी Broccoli. ये देखिए आपको बाज़ार से आसानी से मिल जाएगी। इसको कैसे क्लीन करना है प्रॉपरली वो सब मैं आपको दिखाऊंगी वीडियो में ही, इसीलिए स्किप नहीं कीजिएगा वीडियो। फिर हमने लिया है Mutton या माज एक किलो, वन के जी, अनियन या गंड चार, इनको चॉप किया है, टमेटोज़ या टमाटर त्रे, मस्टर्ड ऑयल, कशुर तेल और बाकी स्पाइसेस। तो सबसे पहले जो Broccoli है इसको आपको कैसे आ, काटना है वो देख, देख सकते हैं आप। आपको नाइफ़ लेनी है और जो इसमें फ्लावर्स है, फ्लोरेट्स हैं, ये आपको इस तरीके से इनको अलग-अलग करना है। मोर और लेस ये कॉलीफ्लावर की तरह ही काटना है आपको फूलगोभी, लेकिन आपको केयरफुल रहना है कि जो ये फ्लोरेट्स हैं ये कटने नहीं चाहिए ज़्यादा, ये अच्छे से आपको काटना है। और सेंटर में आपको देखना है, इसमें जो सेंटर है इसमें कीड़ा कीड़े हो सकते हैं ग्रीन कलर के सेम के। ये देखिए हमने सारे फ्लोरेट्स काट के रख दिए हैं और आपको चेक करना है इसमें कहीं बीच में वर्म्स वगैरह ना हो। अब जो पानी लिया था हमने पैन में वो उबाला था और उबालने के बाद गैस बंद कर दिया। उसके बाद इसमें डाल दिया एक छोटी चम्मच नमक हमने और फिर हम इसमें डाल देंगे Broccoli और हम इसको ढक के रखेंगे दस से पंद्रह मिनट। याद रखिए गैस अब बंद होना चाहिए, हमें ये पानी में उबालना नहीं है। बस पानी को एक बार उबाल लाया, गैस बंद कर दिया, फिर इसमें Broccoli डाल दी और ढक्कन से आप इसको कवर करेंगे, इसी में रख देंगे क्योंकि इससे प्रॉपरली क्लीन हो जाएगी। इसमें अगर अंदर से कुछ कीड़े भी होंगे या डस्ट वगैरह भी होगा ये प्रॉपरली क्लीन हो जाएगी। लेकिन गैस बंद रखिएगा, इसको बॉयल नहीं करना है, बॉइलिंग वाटर में डाल के रख देनी है। अब हमने Mutton लिया है एक प्रेशर कुकर में, इसको हम ढक के रखेंगे जब तक कि ये बॉयल आएगा उसका ऊपर आ जाएगा। तो ये देखिए अब हम इसमें जो स्कम है वो रिमूव कर देंगे। ये नॉर्मल प्रोसेस है जो आप घर पे Mutton पकाने के टाइम करते हैं। हम सारा रिमूव कर देंगे जितना इसमें ऊपर आ गया है। अब इसमें डाल देंगे हम स्पाइसेस, एक दालचीनी की स्टिक, एक बड़ी इलायची, दो छोटी इलायची, दो लौंग। नमक आप अपने टेस्ट के हिसाब से एडजस्ट करेंगे। जिंजर पाउडर या शौंठ आधी छोटी चम्मच, फेनल सीड पाउडर बदियान एक छोटी चम्मच, टर्मरिक लेदर आधी छोटी चम्मच, जिंजर गार्लिक का पेस्ट दो छोटी चम्मच, दगित रोहन। अब अच्छे से मिक्स करेंगे आप इनको, सिवाय लाल मिर्च वज़ल मिर्च वांगन, आपको बाकी सारे स्पाइसेस ऐड करने हैं। अब आप उसको लिड बंद करेंगे प्रेशर कुकर की और तब तक कुक करेंगे जब तक कि सेवेंटी परसेंट तक डन हो जाए। तो आफ्टर टेन फिफ्टीन मिनट्स हम जो ये लिड है ये रिमूव कर रहे हैं इस पैन की जिसमें Broccoli थी, ये देख सकते हैं आप। अब हम इसको फिर से क्लीन करेंगे। तो हम उठाएंगे केयरफुली, मेक श्योर आपको हॉट ना लगे। उसके बाद हमें सेंटर में इस तरीके से हाथ से चेक करना है कि कहीं इसमें सेंटर में कोई वर्म्स वगैरह ना हो, क्योंकि वो सेम कलर के होते हैं तो कैमोफ्लेज हो जाते हैं, यूजुअली नहीं दिखाई देते हैं। तो आपको बहुत ही ज़्यादा केयरफुली वो चेक करना है कि कहीं इसमें ना हो, और अगर हो then you have to remove them. लेकिन आपको बहुत प्रॉपरली हर एक फ्लोरेट को देखना है, लेकिन नमक वाले पानी में ऑलरेडी क्लीन हो चुकी होती है। तो इस तरीके से सेम वे में आप हर एक फ्लोरेट को साफ़ करेंगे और इनको सेपरेट करके रख देंगे। अब लेंगे हम मस्टर्ड ऑयल एक पैन में, कशुर तेल, और उसकी स्मोक निकलने के बाद, हम गर्म होने के बाद स्मोक निकलने के बाद इसमें डाल देंगे ये Broccoli. लेकिन ये आपको फ्राई नहीं करना है, ये फूल गोभी नहीं है, कॉलीफ्लावर नहीं है, तो आपको ये उसकी तरह बहुत फ्राई नहीं करना है। ये हल्का सा सौते करना है आपको, मान लीजिए शैलो फ्राई करना है काफ़ी कम टाइम के लिए, एक मिनट काफ़ी is more than enough इसको फ्राई करने के लिए। तो ये देख सकते हैं आप, हम इसको टर्न कर रहे हैं और एक मिनट या उससे कम टाइम के लिए आप इसको शैलो फ्राई करेंगे, डीप फ्राई नहीं करेंगे क्योंकि इसको बहुत फ्राई नहीं करना है। तो यहाँ पे देख सकते हैं हमने हल्का सा ही फ्राई कर दिया और इसको निकाल के रख देंगे हम सेपरेट बोल में। और सेम वे में हम सारी जो Broccoli हमारे पास है उसको बहुत कम फ्राई करेंगे और रख देंगे निकाल के सेपरेट इसी सेम बोल में फर्दर कुकिंग के लिए। देख सकते हैं आप, कोई कलर चेंजेस वगैरह नहीं आई हैं। अब सेम ऑयल में हम डाल देंगे बे लीव्स या तेज़ पत्ता एक या दो, एक दालचीनी की स्टिक, एक बड़ी इलायची बुडोल, तीन छोटी इलायची निचल, दो लौंग रौंग और एक छोटी चम्मच क्यूमिन या ज़ीरा कश्मीरी मिर्चूर। हल्का सा स्टर फ्राई करेंगे, फिर डाल देंगे आप इस पर चॉप किए हुए प्याज, ज़ोर गंढ। अच्छे से प्याज को फ्राई करेंगे आप। और देखिए प्याज को हम फ्राई कर रहे हैं और साथ में ही हम इसमें डाल देंगे जिंजर गार्लिक का पेस्ट, फिर एक छोटी चम्मच भी, जब इसको हम हल्का सा फ्राई कर रहे चुके होंगे। ये देखिए एक छोटी चम्मच डाल देंगे हम जिंजर गार्लिक पेस्ट। अगर आपके पास सिर्फ गार्लिक है सोदरूहन, आप वो भी डाल सकते हैं। तो प्याज जब थोड़े फ्राई हो जाएंगे उसके बाद हम इसमें डाल देंगे टमाटर, तीन तरह टमाटर, और टमाटर के साथ ही हम डाल देंगे नमक, तकरीबन एक छोटी चम्मच या टेस्ट के अकॉर्डिंग। और फिर आपको प्याज और अनियन, प्याज और टमाटर को अच्छे से फ्राई करना है। Onion and tomatoes you have to fry it properly, ताकि हम बाकी फिर इसमें फर्दर कुकिंग करें। देखिए अच्छे से फ्राई हो चुका है, ये रिड्यूस हो चुके हैं। इसमें अब डाल देंगे हम लाल मिर्च या वज़ल मरचवांगन दो छोटी चम्मच, क्योंकि हमने लाल मिर्च नहीं डाला था मटन करी में। अब लाल मिर्च को हम प्याज पे ही फ्राई करेंगे ताकि ये बहुत अच्छा रेड कलर आ जाए फिर हमारी करी को। हमेशा ट्राई करना चाहिए लाल मिर्च को जो तेल पे ही फ्राई करने का, लेकिन साथ में ही आप पानी हल्का सा ऐड कर देंगे ताकि जो लाल मिर्च है वो जल ना जाए। तो तेल का टेम्परेचर लोअर हो जाता है पानी ऐड करने से और ये जलती नहीं है मिर्ची। लेकिन ये देखिए प्याज पे डालने से कितना अच्छा कलर इसमें आ गया है। अब डाल देंगे हम फेनल सीड आधी छोटी चम्मच, बादियान सौंफ, जिंजर पाउडर आधी छोटी चम्मच या पिंच शॉर्ट, बस यही दो डाल दीजिएगा आप अभी। और ये भी कम क्वांटिटी में है क्योंकि बाकी हमने मटन करी में डाल दिया है। तो ये देख चुके हैं आप। अब हम करेंगे लिड ओपन प्रेशर कुकर की और चेक करेंगे मटन अगर सेवेंटी परसेंट तक डन होगा तो फिर हम मटन को करेंगे स्ट्रेन और मटन स्टॉक को सेपरेट रखेंगे, माजरा शुकरन अलग और मटन रखेंगे अलग करके अगर ये डन होगा। यहाँ पे सॉफ्ट हो चुका है। अब हमने इस प्रेशर कुकर में ट्रांसफ़र कर दिया है जो हमने प्याज और टमाटर मिर्ची वगैरह के साथ तैयार किए थे वो, और इस पे हम डाल देंगे अब मीट या मटन जो हमने स्ट्रेन किया था, माजरस निश अलग कुरमुत माज, वो हम डाल देंगे। अब आपको इसको प्याज के साथ फ्राई करना है ताकि इसके जो फ्लेवर्स हैं प्याज के वो मटन में भी आ जाएं। तो अब देखिए आप, हम हल्का सा फ्राई कर रहे हैं मीट को इसके साथ जो हमने करी की थी तैयार प्याज की टमाटर की, उसके साथ आप मीट को फ्राई करेंगे। इससे मटन का टेस्ट बहुत ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो यहाँ पे देख सकते हैं आप, ये हम कर रहे हैं इसको फ्राई इसके साथ। और इसके बाद हम डाल देंगे इसमें मटन स्टॉक जो सेम यही माजरस था वो हम इसमें डाल देंगे। अब हम इसको लिड जो है वो क्लोज़ करेंगे और एक विसल तक कुक करेंगे ताकि जो ये फ्लेवर्स हैं अनियन टमेटोज़ वगैरह के ये भी मटन करी में आ जाए और मीट में भी आ जाए। ये देखिए एक विसल काफ़ी है क्योंकि फिर हमें इसको उबालना भी है Broccoli के साथ। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं हमने लिड खोल दी और यहाँ पे मटन जो है वो तैयार हो गया होना चाहिए बाय now. अब हम इसमें एंड पे डाल देंगे जो Broccoli है वो। हमें Broccoli डालने के बाद इसको ज़्यादा कुक नहीं करना है फर्दर क्योंकि Broccoli तैयार होती है ऑलरेडी फ्राइंग में ही। तो हम इसको हल्का सा ही फिर एक या दो उबाल लाएंगे लिड कवर करके। और आप चेक करेंगे इन बिटवीन, अगर आपको लग रहा है कि आपकी Broccoli जो है वो ज़्यादा हार्ड है, आप खाने के लायक नहीं है, तो एक से दो उबाल आप और ला सकते हैं। अदरवाइज़ एक उबाल तक काफ़ी है। अब हम इसको लिड से कवर करेंगे और एक से दो उबाल लाएंगे और उसके बाद लिड ओपन करने के बाद चेक करेंगे Broccoli को भी आप, Mutton को भी, और अगर आपको लगता है Broccoli सॉफ्ट हो चुकी है तो फिर तैयार है। तो इस तरीके से आप Kashmiri स्टाइल में बना सकते हैं Broccoli. सब बोलते थे Broccoli कैसे बनाएंगे हम, how should we include it in our diet. तो इस तरीके से आप इसको कुक कर सकते हैं एंड ट्रस्ट मी इसको बहुत ही ज़्यादा अच्छा फ्लेवर होता है। इसको अब हम गार्निश कर रहे हैं कोरिएंडर एंड आलमंड्स के साथ, दानवल बादाम। आप ये रेसिपी ट्राई करके हमें फीडबैक ज़रूर सेंड कीजिएगा हमारे Facebook और Instagram page Kashmir food fusion पे, और बेल आइकन प्रेस करना नहीं भूलिएगा कि अपडेट्स मिलते रहें।